हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ चर्चा कर रहा हूँ ICICI Bank के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स की। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मेरा जो result analysis होता है वो पिछले क्वार्टर से मैच करता है, ना कि पिछले साल के सेम क्वार्टर से, क्योंकि बैंकिंग बिजनेस के अंदर जो बिल्डअप होता है वो हर क्वार्टर में होता रहता है, क्योंकि जो लोन्स हैं या जो इन्वेस्टमेंट्स हैं या जो डिपॉजिट्स है उसका जो बेस होता है वो पिछला क्वार्टर होता है, ना कि पिछला साल। तो इसलिए मैं जो चर्चा करता हूँ वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे करता हूँ। हालांकि जो रिपोर्टिंग होती है मीडिया के अंदर वो ईयर ऑन ईयर होती है, तो मेरी जो चर्चा है वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे ही रहने वाली है, और जहाँ तक कहीं होगा ईयर ऑन ईयर वो भी हम चर्चा कर लेंगे। तो देखिएगा, बैंकों के अंदर एक सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होती है कि भाई आपने जो ब्याज लिया और जो दिया उसका जो डिफरेंस है, यानी कि जो नेट इंटरेस्ट है वो आपने कितना कमाया, यानी कि एन आई आई यानी कि नेट इंटरेस्ट इनकम आपने कितनी कमाई। पिछले साल से हम कंपेयर नहीं करेंगे, ये मैंने आपको कहा, हम पिछले क्वार्टर से कंपेयर करेंगे। तो पिछले क्वार्टर में बैंक ने इनकम कमाई थी 26,000 करोड़ रुपीस। तो 26,000 करोड़ की जो इनकम थी वो इन्होंने अर्न की थी पिछले क्वार्टर के अंदर 26,033, जो इस बार बढ़कर आ गई 28,505। इसका जो असर है वो ज़्यादातर रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ने की वजह से हमें प्रतीत होता है, क्योंकि जो फिगर्स हैं कुछ वो बता रही हैं कि परफॉर्मेंस म्यूटेड है। यानी कि मैं आपको अपने चैनल्स पे वो चीज़ बताऊंगा, वो गहराई बताऊंगा, बिटवीन the lines क्या है फाइनेंशियल स्टेटमेंट में वो समझने की कोशिश कीजिए। और जो मीडिया में इसके बखान हो रहा होगा बहुत ही बढ़िया रिजल्ट है, उनके बीच में जो इंस्टीट्यूशंस हैं, जो इन्वेस्टर्स हैं वो क्या देखते हैं वो मैं आपके साथ चर्चा करूंगा। तो यहाँ देखिएगा 28,505 करोड़ रुपए, क्या मजा आ गया भाई। 2,500 करोड़ के आसपास का इंटरेस्ट बढ़ना कोई मामूली बात है क्या? नहीं सर, मामूली तो नहीं है। एक ही क्वार्टर में 2,500 करोड़ का इंटरेस्ट इनकम बढ़ा देना बहुत ही अच्छा। और उसके अंदर सभी कंपोनेंट्स हैं, चाहे वो एडवांसेस हैं या इन्वेस्टमेंट है या आपने जो आरबीआई के पास या बाकी बैंकों के पास रखा है, सभी जगह परफॉर्मेंस अच्छी है, नो डाउट। यानी कि इंटरेस्ट इनकम में ग्रोथ है और 10% तकरीबन हर हर एक फ्रंट के ऊपर अगर हम जोड़े तो होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा जो एडवांसेस है उस पर थोड़ी सी ज़्यादा है, आरबीआई का जो बैलेंस है उस पर थोड़ी सी ज़्यादा है, लेकिन जो इन्वेस्टमेंट है उस पर थोड़ी सी कम है। तो कुल मिला के 10% के आसपास की जो ग्रोथ है वो आप मान सकते हैं कि हाँ भाई इतनी तो बनती है। ये 9% के आसपास है, लेकिन मैं इसको मोटा मोटी 10 ले लेता हूँ।
बहुत बढ़िया। अब देखते हैं जो इंटरेस्ट इन्होंने दिया वो कितना है। इंटरेस्ट इन्होंने दिया था ग्यारह हज़ार दो सौ छियालीस करोड़ रुपए पिछले बार, और इस बार दिया है बारह हज़ार चालीस करोड़, यानी कि तकरीबन 600 करोड़ रुपए का इंटरेस्ट इन्होंने ज़्यादा दिया है। यानी कि जो इंटरेस्ट का जो खर्चा है वो इन्होंने ग्यारह हज़ार दो सौ छियालीस से बारह हज़ार, यानी कि सॉरी सात सौ, आठ सौ बन रहा है, सॉरी, तो आठ सौ करोड़ के आसपास का खर्चा बन रहा है। तो सत्रह सौ करोड़ की नेट इंटरेस्ट इनकम इन्होंने बढ़ाई है, काफ़ी अच्छी जो है हम इसको मानेंगे। लेकिन जो बाकी अदर इनकम्स की जो फिगर्स है वो बिल्कुल म्यूटेड है, यानी कि जो फीस बेस्ड इनकम है वहाँ कोई ग्रोथ ही नहीं थी। इसका मतलब है कि जो बैंकिंग की एक्टिविटीज़ है other loan, other than loan, या जो बैंकों के ऊपर फुटफॉल है, ये जो नया काम है वो मिसिंग था। यानी कि न्यू जो वेंचर्स हैं या जो नए काम से जो पैसा आना चाहिए था वो शायद थोड़ा सा मिसिंग है यहाँ पे, तो क्योंकि वो म्यूटेड है अदर इनकम्स। अब बात करते हैं एक्सपेंसेस के फ्रंट पे। तो देखिएगा एक्सपेंसेस इस इन्फ्लेशनरी एडवांटेज वाले पीरियड के अंदर, यानी कि इन्फ्लेशनरी डिसएडवांटेज पीरियड में इन्होंने एडवांटेज में कन्वर्ट कर दिया। इनकी जो अदर एक्सपेंसेस हैं वो भी म्यूटेड है, एम्प्लॉय की कॉस्ट भी म्यूटेड है, यानी कि ना के बराबर बढ़ी है। ये सारे बैंकों में ना बढ़ती हुई नजर आई, सब जगह खर्चे बढ़ रहे हैं, एम्प्लॉय का भी बढ़ रहा है, अदर एक्सपेंसेस भी, लेकिन इस बैंक के ऊपर महंगाई की मार नहीं है। और महंगाई की मार इसलिए नहीं है क्योंकि अदर इनकम के अंदर फीस बेस्ड इनकम के लिए उन्होंने एफर्ट्स नहीं किए हैं ज़्यादा। तो इसका मतलब है कि इस पीरियड के अंदर बैंक ने बहुत एग्रेसिवली काम नहीं किया है, इसीलिए ना तो अदर एक्सपेंसेस की फिगर बढ़ी हुई है ना एम्प्लॉय की। और ये भी हो सकता है कि कुछ एक्सपेंसेस आप इस पीरियड में ना ले जाकर अगले पीरियड में भी शिफ्ट कर सकते हैं। तो जो फेस्टिवल सीजन था उस फेस्टिवल सीजन के अंदर इन दोनों चीज़ों पर कंट्रोल करना यही प्रतीत करता है, या तो इन्होंने बहुत अच्छी कॉस्ट कंट्रोलिंग की है या इन्होंने कम एफर्ट्स डाले हैं, क्योंकि अदर इनकम की फिगर्स आपको बता रही है कि भाई इनके एफर्ट्स थोड़े से कम रहे हैं। लेकिन कुल मिलाकर ये जो सत्रह सौ करोड़ का प्रॉफिट है ये तो आपके पास आना ही है। तो मोटा मोटी जो सत्रह सौ करोड़ की नेट इंटरेस्ट इनकम है ये इस पर इन्होंने अच्छा किया है, बाकी सब मोर और लेस एक जैसा है। तो हमें तो यही देखना है ना एक्स्ट्रा क्या किया। अब यहाँ पर जो टोटल एक्सपेंडिचर्स हैं उसमें भी जो फिगर्स है वो आपको यही बयां कर रही है कि जो थोड़ा थोड़ा सा मामूली सी सैलरी बढ़ी है और मामूली सा जो है करीबन चौबीस करोड़ के आसपास का ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस बढ़ा है, जिसकी वजह से जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो ग्यारह हज़ार छः सौ अस्सी से बढ़कर सत्रह हज़ार तेरह हज़ार दो सौ इकहत्तर हो गया। यानी कि सत्रह करोड़ तो ये था सत्रह सौ और कुछ थोड़े से खर्चे बढ़ गए, तो उनके बावजूद भी आपने बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस यहाँ पर दिया है ऑपरेटिंग फ्रंट में।
तो जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स हैं आपके वो 12 परसेंट के आसपास बढ़ रहे हैं, जो बाकी बैंकों के मुकाबले में आप कंपेयर करेंगे तो बहुत ही बढ़िया है। Even H D F C bank का जो रिजल्ट था वो भी काफ़ी अच्छा था, तो उसके टक्कर का है। लेकिन जो H D F C bank में अदर इनकम की फिगर अच्छी थी जो इनकी मिसिंग है। तो कुल मिलाकर यहाँ तक बहुत बढ़िया है। पता क्या चला, नए बिजनेस में ज़्यादा फोकस आया नहीं इनका। जो पुराने लोन थे या लोन के अंदर जो ग्रोथ थी वो मॉडरेट थी, लेकिन रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ने का जो एडवांटेज है वो इनको मिला। एफडी पे तो रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं बढ़े तेज़ी से, या जो सेविंग बैंक के अकाउंट्स हैं उन पे रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं बढ़े, वहाँ पे इन्होंने फोकस किया और जिसकी वजह से इनकी जो एडवांसेस थे वो इन्होंने जो हायर रेट पे दिए, वहाँ से इनका नेट इंटरेस्ट इनकम बढ़ गई। खर्चे इन्होंने बढ़ने नहीं दिए, ये एक वेलकम चीज़ है। चलो अदर इनकम नहीं आई, फीस नहीं आई, तो इन्होंने बाकी खर्चे भी नहीं बढ़ने दिए। अब इन सब के बीच में एक जो चीज़ मुझे कचोट रही है वो मैं अब आपके साथ शेयर करता हूँ। इसको आप दो तरीके से देख सकते हैं, पॉजिटिवली भी नेगेटिवली भी। इनके जो खर्चे हैं ना प्रोविजंस के सोलह करोड़ से बढ़ के बाईस सौ सत्तावन है। मोस्टली बैंकों के सबके प्रोविजंस घट गए या बिल्कुल म्यूटेड रहे, उतने ही रहे। इनके 600 करोड़ के आसपास के प्रोविजंस बढ़ गए। इसका मेन रीज़न है या तो इन्होंने बैलेंस शीट साफ की है कि भाई ठीक है आगे पीरियड्स में चैलेंजेस आएंगे तो इस पीरियड में डाल देते हैं, या ऐसा है कि भाई ये सच में इनके लिए चैलेंज है, क्योंकि जब सबके प्रोविजंस नहीं और इनके प्रोविजंस बढ़ रहे हैं तो ये थोड़ा सा निवेशकों के लिए चिंता की बात हो सकती है। तो ये जो 600 करोड़ के प्रोविजंस हैं ये थोड़ा सा जो है आपको कचोटेंगे कि भाई हाँ ये 600 करोड़ रुपए के प्रोविजंस बाकी जब बैंक हैं, छोटे छोटे बैंकों ने भी इस बार असेट्स क्वालिटी पे बहुत अच्छा जो है परफॉर्मेंस दिखाई है, तो उसके बावजूद भी ये 600 करोड़ रुपए जो है कहीं ना कहीं जो है दिक्कत कर रहे हैं। और इसी की वजह से जो 1700 करोड़ तक के प्रॉफिट बढ़ रहे थे वो अब केवल हज़ार करोड़ के प्रॉफिट ही बढ़ते हुए नजर आए। हज़ार से भी थोड़ा सा कम है, बट मोटा मोटी हज़ार करोड़ के। बट इसको भी आप मानेंगे तो दस परसेंट की ग्रोथ है year sorry quarter on quarter, तो बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस है इनको देखते हुए। इसके अलावा अगर हम ईपीएस की बात करें तो वो भी आपको दस परसेंट की बढ़ती हुई नजर आ रही है सिमिलर लाइन पे। असेट्स की क्वालिटी की बात करें तो ग्रोस एनपीए भी रिड्यूस हो गए हैं और नेट एनपीए भी रिड्यूस हो गए हैं। ग्रोस एनपीए वो फिगर्स है जो आपने पैसा लेना है जो आपको मिला नहीं है, उस पर प्रोविजन बनाने के बाद जो नेट एनपीए बची है वो टोटल लोन का कितना परसेंटेज है उसको बोलते हैं नेट एनपीए। मान लीजिएगा आपके एक लाख के लोन है और आपने ये देखा कि भाई उसमें से तीन हज़ार रुपये डूब सकते हैं, तो आपकी ग्रोस एनपीए हो गई तीन हज़ार, जिस पे आपने ढाई हज़ार का प्रोविजन बना लिया तो बचे आपके कितने पाँच सौ। तो एक लाख को पाँच सौ से डिवाइड करोगे तो पॉइंट फाइव परसेंट। तो ये जो फिगर है ये इसको बोलते हैं नेट एनपीए। तो नेट एनपीए की फिगर ही ज़्यादा हमारे काम की होती है। तो ग्रोस एनपीए में से ज़्यादातर प्रोविजन इन्होंने बना लिया है, तो ये भी एक रीज़न है क्योंकि जो नेट एनपीए घटे हैं उसमें जो मेन रीजन है वो प्रोविजंस बनाने का भी है।
और रिटर्न ऑन नेटवर्थ की बात करें, रिटर्न ऑन नेट एसेट्स की बात करें तो रिटर्न ऑन नेट एसेट 2.2 है, जो काफ़ी अच्छी है और एचडीएफसी बैंक से मुकाबले की या हम कह सकते हैं बराबर की टक्कर जो है दोनों के अंदर यहाँ पे देखने के लिए मिल रही है। अब अगर हम देखें कि कौन से बिजनेस ने अच्छा किया, कौन सा बिजनेस इनके लिए अच्छा कर रहा है, तो बिजनेस इनके लिए कौन सा अच्छा कर रहा है उससे पहले एक बार एक चीज़ देख लेते हैं, कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो। भाई अब ग्रोथ करने के लिए कैपिटल चाहिए इनको, और कैपिटल रेज करना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है। जब से H D F C, sorry Yes bank के जो लोन है उसमें जो डिफॉल्ट, डिफॉल्ट, डिफॉल्ट हुआ है येस बैंक में, तो जो परपेचुअल डिबेंचर्स थे उनका रिडेम्पशन के ऊपर जो है, हालांकि अब तो डिस्प्यूट में भी आ गया, लेकिन उसके ऊपर जो है डिफॉल्ट कर दिया येस बैंक ने और वो मामला कोर्ट में गया। कल हालांकि बॉम्बे हाई कोर्ट ने फैसला दिया है कि वो जो पैसा है वो लौटाना पड़ेगा येस बैंक को, तो येस बैंक ने कहा हम उसकी अपील करेंगे। तो उसके बाद एक माहौल ये बन गया कि जो परपेचुअल डिबेंचर्स हैं वो बैंकों को इकट्ठा करने में परेशानी है। दूसरी ये है कि आप नई इक्विटी शेयर्स इशू करते हो तो इक्विटी डाइल्यूट हो जाती है। तीसरी बात यह कि विदेशों में पहले ही रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ गया तो वहाँ से पैसा इकट्ठा करना आसान नहीं है। इसीलिए आप देखेंगे कि ग्रेजुअली इनके लिए जो ग्रोथ कैपिटल है, यानी कि जो कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो है, वो धीरे धीरे घटती जा रही है। तो वो एक चिंता का विषय जो है इस बैंक के लिए भी है। हालांकि जो रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट है उससे कहीं ज़्यादा है, तो रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट 11% के आसपास है, तो उससे तो अभी भी 5% ज़्यादा है। बट वास्तव में खुद के ग्रोथ करने के लिए जो पैरामीटर्स होते हैं उन पैरामीटर्स थोड़ा सा नीचे की तरफ आ गई। जनरली ये बैंक 18 के आसपास की रखता था और अभी ये 16 के आसपास आ गई है। तो ये चैलेंजेस हैं इस बैंक के साथ। अब जहाँ पर शेयर्स का प्राइस है उन प्राइजेस के हिसाब से अगर हम देखें तो शेयर का प्राइस फेयरली वैल्यूड है अभी, क्योंकि अगर हम इसको कंसोलिडेटेड बेसिस पे भी ईपीएस देखें तो बारह रुपये पैंतीस पैसे की डाइल्यूटेड ईपीएस आ रही है। फॉरवर्ड अर्निंग्स को भी अगर आप देखने की जाएंगे तो वो तकरीबन पचपन रुपये के आसपास की फॉरवर्ड अर्निंग्स आएंगी। तो अब इस तरीके का जो बिजनेस है वो अट्ठारह के आसपास की पी पे चलता है। तो हमें लगता है कि ये जो शेयर्स है अगले साल तक का जो प्राइस टारगेट है मेरे हिसाब से वो हज़ार रुपये के आसपास तक का है। हज़ार रुपये का प्राइस टारगेट आप लेके चलिए फॉरवर्ड अर्निंग्स के ऊपर। और आज की डेट में जो वर्तमान में प्राइस है आठ सौ अस्सी का, वो हमें लगता है कि एक फेयरली वैल्यूड प्राइस है, सब चीज़ों को अगर हम डिस्काउंट करें तो। अब इस बैंक ने किया कहाँ पे बढ़िया, देखिएगा एच डी एफ सी बैंक ने होलसेल बैंकिंग में ख़राब किया, इन्होंने होलसेल बैंकिंग में अच्छा किया। होलसेल बैंकिंग में देखिएगा ग्रोथ आई इनकी रेवेन्यू के अंदर, इन्होंने रिटेल में भी ग्रोथ दिखाई, लेकिन जो प्रॉफिट आया वो आया इनका होलसेल बैंकिंग में तीन हज़ार सात सौ करोड़ से बढ़कर तीन हज़ार आठ सौ छिहत्तर, और जबकि रिटेल बैंकिंग में इनका प्रॉफिट नीचे चला गया चार हज़ार पाँच सौ बत्तीस से घट के चार हज़ार दो सौ अठासी। तो सिमिलरली इस बार H D F C bank ने रिटेल में अच्छा कर दिया, होलसेल में ख़राब किया। इन्होंने क्या किया, होलसेल में अच्छा कर दिया, क्योंकि वैसे भी होलसेल बैंकिंग में ही ज़्यादा जाने जाते हैं।
तो ये सब अगर पैरामीटर्स के साथ देखें तो रिजल्ट के मुख्यतः जो आकलन है वो मैंने आपके साथ कर दिए। प्रोविजंस इनका बढ़ता हुआ नजर आया, जो कि चिंता की बात है। और हालांकि क्योंकि जब सब बैंकों के घट रहे थे, इनके बढ़ रहे हैं, तो वो थोड़ी सी चिंता हो रही है। इसके अलावा जो नेट इंटरेस्ट मार्जिन है वो काफ़ी अच्छा है, चार परसेंट से ऊपर है, four point six five percent का जो है नेट इंटरेस्ट मार्जिन जो है इन्होंने इस क्वार्टर में क्लोज किया है। तो कुल मिलाकर रिजल्ट जो है आपको बढ़िया नजर आएंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी। वैसे दो चिंताएं आप थोड़ी सी कर सकते हैं, अगर, अ, अगर कुछ अगर कमी देखने की कोशिश करेंगे तो वो चिंता बस आपको ये नज़र आएगी कि भाई प्रोविजन क्यों बढ़ गया। दूसरे नंबर पर आपको लगेगा कैपिटल एडिक्वेसी थोड़ा सा चैलेंज कर रही है। और तीसरी बात आप देख सकते हैं कि भाई जो अदर इनकम्स का जो फिगर्स हैं, यानी कि जो ग्रोथ के लिए मतलब नया बिजनेस जब आप एक्वायर करते हैं तो उस पर जो फीस बेस्ड इनकम आती है वो थोड़ी सी कम होती हुई नजर आई है। लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी के एंगल से बैंक ने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है, कॉस्ट को बहुत अच्छे से कंट्रोल किया है। अब वो हो सकता है कि एम्प्लॉय की जो कॉस्ट है वो इस क्वार्टर में ना आके अगले क्वार्टर में हो सकता है इंक्रीमेंट जो बैंक की पॉलिसीज़ होती है उसके अकॉर्डिंगली हो। तो जो रेमुनरेशन का पोर्शन है जनरली फेस्टिवल सीजन में ज़्यादा रहता है, और यहाँ पे फेस्टिवल सीजन में भी जो एम्प्लॉयज़ की जो कॉस्ट है वो कम थी बैंक के लिए, तो बैंक ने कैसे मैनेज किया ये देखना पड़ेगा। और हो सकता है कि जो बहुत सारे बैंक है वो न्यू ईयर्स के अंदर इंक्रीमेंट करते हैं, तो हो सकता है कि जो इंक्रीमेंट की जो कॉस्ट है एम्प्लॉय की वो अब इस क्वार्टर में आपको आती हुई नजर आए। तो मुझे लगता है कि जो चीज़ें समझने के लिए एक इन्वेस्टर्स के लिए चाहिए, जो ICICI Bank का जो इन्वेस्टर है वो शायद मैंने इसके अंदर कवर कर लिया है। और बाकी चीज़ें देखिएगा ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, तो जो है आप इनकी वेबसाइट्स पे भी जाके पूरा ये ड्राफ्ट जो है डाउनलोड कर सकते हैं, तो वहाँ पर आपको सारी डिटेल जो है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे मिल जाएगी। बट मेरा आकलन जो है वो क्वार्टर और क्वार्टर बेसिस पे होता है। तो आपको एनालिसिस कैसा लगा जरूर से मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you very much.